समय कम है तो शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ रहा है, इसका आंसर आप लोग कमेंट करिए। आज जो है प्रोग्रामिंग में सी लैंग्वेज के क्वेश्चंस हम करेंगे। क्या करेंगे? प्रोग्रामिंग में सी लैंग्वेज हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, इसका आंसर बताइए। निम्नलिखित में से कौन सा स्केलर डाटा टाइप है? जो होता है स्केलर डाटा टाइप कौन सा है? तो जल्दी से बताइए, फ्लोट, यूनियन, एरे या ज्वाइंटर। इसमें से बताइए, फ्लोट, यूनियन, एरे या ज्वाइंटर। स्केलर डाटा टाइप जो प्री डिफाइंड डाटा टाइप होते हैं, जैसे इंटीजर, कैरेक्टर, स्ट्रिंग, ठीक है, तो वही स्केलर होता है। तो इसमें फ्लोट जो होता है वो आपका ये एरे जो हो गया वो तो कॉम्बिनेशन ऑफ डाटा होता है, मतलब चाहे वो इंटीजर का हो चाहे कैरेक्टर का हो, उसका क्या हो जाए एक तरह से ग्रुप्स होता है, तो वो एरे होता है। यूनियन क्या होता है? ये आपका जो यूजर होता है ना वो डाटा टाइप ये डिफाइन करता है, तो ये आपका स्टैंडर्ड डाटा टाइप नहीं होता है। लेकिन फ्लोट हुआ, कैरेक्टर, इंटीजर जो हुए ये होते हैं। सभी को गुड इवनिंग। सभी लोग एक बार सेशन को जोरदार तरीके से शेयर कर दें। निम्नलिखित में से कौन सा टोकन है? कीवर्ड, वेरिएबल, कांस्टेंट या उपरोक्त सभी। टोकन किसे बोला जाता है? एक बार बताइए, टोकन क्या होता है सी लैंग्वेज में या किसी भी लैंग्वेज में जो टोकन होता है वो क्या होता है? डी होगा। चलिए, विशाल जी, पिंटू कन्नौजिया जी, पुष्पेंद्र जी, अम्बेश जी डी बता रहे हैं, प्रेमपाल जी, सभी एकदम सही बात है। जो कीवर्ड होते हैं आपके, जो किसी लैंग्वेज के आपके कीवर्ड होते हैं, ऑटो हुआ, सम हुआ, ये सब क्या है? कीवर्ड है। वेरिएबल्स आपके जो भी होंगे, ठीक है। और कांस्टेंट, जो कांस्टेंट होता है वो, ये सब क्या होते हैं? कीवर्ड होते हैं। ये सब क्या होते हैं? कीवर्ड होते हैं। <clears throat> कोई बात नहीं। चलिए अब आते हैं यहाँ पे इंटीजर के स्टोरेज रेंज क्या होता है। जो इंटीजर होता है उसका स्टोरेज रेंज क्या होता है, जल्दी से बताइए। इंटीजर का स्टोरेज रेंज क्या होता है? ओएसआई मॉडल करवा दें। ओएसआई मॉडल क्या होता है? ओएसआई मॉडल के तो नेटवर्क में आपको हो जाएगा उसमें। अब उसके एक एक टॉपिक का बोलोगे कि ये करवा दो वो करवा दो, तो वो तो गलत है ना, वो गलत है। ओएसआई मॉडल थोड़ी बेसिक पे होता है और नेटवर्क में ओएसआई मॉडल कवर होता है। यहाँ मैं आप लोगों को बीटेक का सीएसओ थोड़ी पढ़ाने बैठा हूँ। बी होगा, सी होगा। चलिए यहाँ पे 0246 32768 से लेकर 32767 तक ये इंटीजर का रेंज होता है। और ये क्या है आपका? ये अनसाइन का है। जो जीरो से शुरू हो, जो आपका क्या होता है, जीरो से जो शुरू होता है वो क्या होता है? अनसाइन होता है। और साइन जो होता है जो निगेटिव वैल्यू भी लेता है। तो ये निगेटिव का क्या है आपका, ये साइन इंटीजर का रेंज है। तो वैसे जो अभी आपसे पूछे इंटीजर का रेंज, जो प्लस और माइनस दोनों लिया जाता है, तो ये साइन इंटीजर का रेंज है, ठीक है।
चलिए, एक वेरिएबल का अधिकतम साइज क्या होगा? जो एक वेरिएबल होता है उसका मैक्सिमम साइज कितना होगा? 8। ये 8 क्या है? 16, 32, 64, ये बताओ ये 8 क्या होगा? 8 बाइट होगा। तो ये आप बताओ किसी भी वेरिएबल का मैक्सिमम साइज क्या होगा, अधिकतम साइज क्या होगा, जल्दी से बताइए। बोला एक वेरिएबल का अधिकतम साइज, किसी वेरिएबल का अधिकतम साइज क्या हो सकता है? नहीं, अधिकतम साइज जो होगा वो डबल का होता है, ठीक है। जो वेरिएबल डबल डिफाइन करते हैं हम ना, उसका अधिकतम साइज 8 बाइट होता है। क्या होता है? 8 बाइट होता है अधिकतम साइज। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। फ्लोट वेरिएबल का स्टोरेज साइज क्या है? जो फ्लोट वेरिएबल होता है उसका स्टोरेज क्या है? 1 बाइट है, 2 बाइट है, 4 बाइट है या 8 बाइट है? जो फ्लोट होता है, जो डेसिमल वैल्यू होती है, उसका साइज क्या होता है? फ्लोट का कितना होता है बताओ? सी होगा 4 बाइट। चलिए तो सी इसका क्या होगा? सही आंसर होगा 4 बाइट। इसका क्या होगा? फ्लोट वेरिएबल का होगा। नेक्स्ट, डबल वेरिएबल का कितना होगा? डबल वेरिएबल का भी बात किया मैंने, 8 बाइट होगा, यही सबसे अधिकतम साइज रखता है, 8 वेरिएबल को होगा। एक्सपोनेंट और मेंटिसा निम्न में से किसका भाग है? जो एक्सपोनेंट होता है e की पावर 3 पॉइंट, ठीक है, वो किसका भाग होता है? -3.4 e की पावर 38 माइनस में होता है से लेकर +3.4 e की पावर 38, ये क्या है? फ्लोट का वो है, रेंज है। तो एक्सपोनेंट और मेंटिसा किसका भाग है? तो फ्लोट का भाग है, ठीक है, फ्लोट का भाग है, इंटीजर का नहीं, फ्लोट का भाग है। एक स्ट्रिंग वेरिएबल का आकार होता है, एक स्ट्रिंग जो होता है, स्ट्रिंग वेरिएबल का आकार क्या होगा? 1 बाइट, 8 बाइट, 16 बाइट या इनमें से कोई नहीं। जो स्ट्रिंग वेरिएबल होगा उसका क्या आकार होगा? स्ट्रिंग वेरिएबल जो होगा उसका आकार नहीं होगा, क्योंकि वो तो पूरा लिया रहेगा ना, पूरी स्ट्रिंग रहती है, तो उसमें कोई आकार नहीं होगा। अब जैसे लिखना है Ram is a good boy, ठीक है, ये एक अलग हो गया। अब सिर्फ मैं गुड बॉय लिखूं, इसका अलग हो जाएगा स्ट्रिंग का, इसका साइज अलग हो जाएगा। स्ट्रिंग क्या होता है? करेक्टर्स के जितने करेक्टर होते हैं उन्हीं का ग्रुप्स होता है, तो ये इसका डिफाइन साइज नहीं हो सकता है, जितने उसमें करेक्टर होंगे उसके हिसाब से उसका साइज होगा। तो इनमें से कोई नहीं इसका आंसर होगा।
ठीक है, अगले क्वेश्चन एक बार शेयर जरूर करें सेशन को। निम्न में से किसका प्रयोग करते हुए सिंबॉलिक कांस्टेंट को परिभाषित किया जाता है, बताइए। कांस्टेंट के लिए किसी भी वैल्यू का कांस्टेंट डिफाइन करना है, उसके लिए कौन सा एक तरह से बोल सकते हैं कीवर्ड यूज किया जाता है, तो क्या होगा, CONST। ये कांस्टेंट क्या होगा, किसी वैल्यू को डिफाइन करना उसके लिए ये होता है। ठीक है, किसी वैल्यू को अगर डिफाइन करना है, जैसे हैश डिफाइन लिख देते हैं हम, क्या लिख देंगे, पाई की वैल्यू लिख देंगे 3.14। कहीं भी इस्तेमाल करना पड़ेगा तो हम डिफाइन कर दिए पाई की वैल्यू क्या होगी, 3.14 होगी, तो हम डायरेक्ट पाई की वैल्यू कहीं भी ले सकते हैं, तो डिफाइन कर दिए हैं तो वो उसके लिए होता है। कांस्टेंट के लिए कोई वैल्यू है जिसे कांस्टेंट रखना है तो वो हम कर देंगे। ठीक है, और किसी की वैल्यू डिफाइन हमें रखना है तो वो डिफाइन करके करेंगे। नल करेक्टर जो होता है, जैसे मान लो कोई भी चीजें आप मेमोरी में ये एलोकेट करते हो, ठीक है, तो लास्ट में जो बचता है तो वहां क्या आ जाता है, नल करेक्टर। मान लो कुछ भी आपको लिखना है इसमें, हाँ मान लो इतना ही है, मेमोरी में जो आपके पास स्पेस है वो इतना है, इसको लिखना है तो आर यहाँ आ जाएगा, ए यहाँ, एम यहाँ आ जाएगा। ये लास्ट का में क्या होता है, नल कलेक्टर आ जाता है, जो इससे डिनोट किया जाता है, इसको क्या बोलते हैं, नल बोलते हैं। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन बी हो जाएगा। दिख रहा है कि नहीं आप लोगों को? ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। लास्ट में जो आपका आता है, एन मत समझ लेना नल करेक्टर का। डाटा इनपुट के लिए कन्वर्जन करेक्टर का मतलब होता है, जो डाटा इनपुट करते हैं तो उसमें कन्वर्जन करेक्टर का मतलब क्या होता है, डाटा आइटम का एक लंबा पूर्णांक, डाटा आइटम में unsigned decimal integer, data item में शॉर्ट इंटीजर, इनमें से कोई नहीं। कन्वर्जन करेक्टर जो होते हैं, ठीक है, जब भी हम कुछ भी लिखते हैं, मान लो कोई वेरिएबल लिखते हैं यहाँ पर, <clears throat> कोई फंक्शन लिखते हैं, मान लो फंक्शन लिखिए, मेन लिख लिए, ठीक है, चाहे कोई भी फंक्शन ले लिए, मान ले मल्टीप्लाई का मैंने फंक्शन बनाया, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने कोई वेरिएबल रखा, यहाँ पे इंटीजर रखा और भी रखा, तो जो ये इंटीजर होता है वह मेनली कौन सा होता है, शॉर्ट इंटीजर होता है। तो डाटा आइटम का एक शॉर्ट इंटीजर क्या होगा, कन्वर्जन करेक्टर कहलाता है। जो यहाँ पे कन्वर्जन करेक्टर होता है ना, कोई फंक्शन लिखे रहते हैं यहाँ पे, इंटीजर हो चाहे करेक्टर हो चाहे फ्लोट हो, तो उसी को पूछ रहा है, उसी को कन्वर्जन करेक्टर बोलते हैं। तो वो मैक्सिमम क्या होता है इंटीजर के केस में, वो शॉर्ट इंटीजर होता है या शॉर्ट करेक्टर होते हैं। तो यहाँ पे जो जैसा होगा वैसे तो ऑप्शन देंगे, यहाँ पे करेक्टर तो है नहीं, आंसर यही है तो शॉर्ट इंटीजर ही होगा, अनसाइंड डेसिमल नहीं होगा, अनसाइंड डेसिमल अलग होता है।
सी होगा। अगले पे आते हैं, निम्नलिखित में से character oriented console input output function कौन सा है? मतलब आपके जो प्रोग्रामिंग सी की करते हो टर्बो सी में, अगर आपको क्या करना है, एक करेक्टर, सिंगल करेक्टर आपको लेना है तो वो किस फंक्शन से ले सकते हो? तो उसके लिए होता है गेट CHR function use होता है, और दूसरा होता है पुट CHR। ये दोनों फंक्शन से हम क्या कर सकते हैं, करेक्टर ओरिएंटेड कंसोल होता है, ठीक है। लास्ट में जब हम प्रोग्राम लिखते हैं टर्बो सी में तो आपका स्क्रीन रुका रहे उसके लिए भी गेट CHR use करते हैं। <clears throat> तो आंसर क्या होगा, गेट CHR और पुट CHR। Next है प्रिंट, ये क्या लिख दिया है, ये होगा प्रिंट, सॉरी ये होगा ये print f %u -1 का आउटपुट क्या होगा, ठीक है। प्रिंट %u का आउटपुट, u मतलब अनसाइन होता है, तो ये क्या वैल्यू देगा, सबसे मैक्सिमम वैल्यू देगा। क्या वैल्यू देगा ये, मैक्सिमम वैल्यू देगा। किसी का भी ये कौन सी वैल्यू देगा, मैक्सिमम इंटीजर वैल्यू देगा ये, ठीक है, मैक्सिमम इंटीजर वैल्यू देगा। अगले पे आते हैं, सी में यूनियन है। सी में यूनियन क्या होता है, हम यूनियन ऐसे डिफाइन करते हैं, इसके अंदर इंटीजर ले लो, करेक्टर में नेम ले लो, ठीक है, फ्लोट में क्या ले लो, फ्लोट में कुछ भी ले लो, एड्रेस ले लो, ठीक है, ऐसा कुछ ले लेते हैं। तो ये सब चीजें क्या हो गई, एक डाटा टाइप का कॉम्बिनेशन होता है क्या, यूनियन। यूनियन के अंदर इतने डाटा टाइप हम क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, तो उसी को यूनियन बोलते हैं। तो ये क्या हो गया, इसका एक मेमोरी लोकेशन होता है, मेमोरी स्टोर के लिए होता है, तो ये क्या होगा, मेमोरी स्टोर के लिए होगा। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इसमें, क्या होगा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, ठीक है। सी में यूनियन क्या होता है, मेमोरी लोकेशन या मेमोरी स्टोर या मेमोरी स्क्रीन, इनमें से कोई नहीं, तो क्या होगा, मेमोरी लोकेशन या स्टोर। जो यूनियन होता है ये आपका स्टोर नहीं, लोकेशन ही होगा, क्योंकि ये यूनियन जो होगा आपका स्टोर किसी चीज को डाटा का कोई हार्ड डिस्क और रैम तो है नहीं, डिवाइस तो नहीं है कि इसको स्टोर करेगा, ये लोकेशन बताएगा इस यूनियन का लोकेशन कहां पे है आपके मेमोरी में, ठीक है। तो ए करेक्ट होगा ना कि स्टोर करेक्ट होगा। जब मेन फंक्शन बुलाया जाता है तब तर्क के साथ कहा जाता है। जब मेन फंक्शन कॉल होता है, वॉइड मेन लिखते हैं वो, वहां पर ये सिर्फ ब्रैकेट लिखा जाता है, लेकिन एक्चुअली इसमें इंटरनली क्या बुलाया जाता है वो क्या होता है आपके आर्गुएंसी और RV होता है, ये दोनों बुलाए जाते हैं करेक्टर और वेरिएबल्स के। हाँ उसमें नहीं आएगा, तो इसमें आपका क्या होगा, ये दोनों होंगे ARGC और ARVV। Next, निम्न में से सिंगल करेक्टर इनपुट आउटपुट के लिए कौन सा फंक्शन, बोले ना, अगर किसी सिंगल करेक्टर को आपको क्या करना है, इनपुट कराना है, ठीक है, चाहे आउटपुट कराना है, तो गेट CHR का यूज करेंगे या पुट CHR का यूज करेंगे। ये सिंगल कोई भी इनपुट क्या कराना, एक करेक्टर को इनपुट कराना, मान लो ए दबाए तो एक जब तक दबाओगे उसके लिए सिंगल एक करेक्टर को लेने के लिए गेट CHR होता है। तो यहां पे क्या होगा, ये होगा, स्पेस नहीं होगा। जब ये ध्यान रखना, ये स्पेस गलत लिखा, बिना स्पेस का होता है फंक्शन, बिना स्पेस के होते हैं ये फंक्शन, ठीक है। अगले पे आते हैं, निम्न में से किसका उपयोग स्कैनएफ के वैल्यू स्टोर करने के लिए होता है। इसमें भी अलग लिख दिया है, स्कैनएफ बोला, स्कैनएफ प्रिंटफ होता है ना, उसी का वैल्यू स्टोर करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, जल्दी से बताओ, किसका प्रयोग नहीं किया जाता है, ठीक है, कौन सा नहीं होता है। देखो परसेंटेज डी होता है इंटीजर के लिए, परसेंटेज एच हो जाएगा स्ट्रिंग के लिए, एफ हो जाएगा फ्लोट के लिए, डब्ल्यू किसी के लिए नहीं होता, ये आपका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, डी आंसर हो जाएगा। सभी लोगों ने डी दिया, एक बार शेयर जरूर करिए सेशन को, एक बार सभी लोग जोरदार तरीके से शेयर करें और उसका पीडीएफ पाने के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाइए। स्कैनएफ का उपयोग किस कार्य के लिए होता है, इनपुट वेरिएबल को स्टोर करने के लिए। क्या होगा, इनपुट वैल्यू को स्टोर करने के लिए, जो वैल्यू हम देते हैं उसको कहा, क्योंकि उसमें लगाया होता है at the address of A, ठीक है, जो भी हम लगाएंगे तो उस एड्रेस पर क्या हो जाता है, वैल्यू स्टोर हो जाती है।
सी में कितने बेसिक लूप कंस्ट्रक्ट होते हैं? जो सी होता है बेसिक लूप कौन कौन सा होता है? तो सबसे पहला लूप होता है आपका वाइल लूप, then होता है आपका do while loop, ठीक है, पहले डू होगा फिर वाइल होगा। डू के साथ क्या होता है, यहाँ पे स्टेटमेंट दिया रहता है और यहाँ पे वाइल के साथ कंडीशन होगा, ठीक है, वाइल लूप आपका चलेगा। Do while loop में क्या होगा, डू के अंदर स्टेटमेंट होगा, वाइल के साथ यहाँ पर कंडीशन होगा, ठीक है। तीसरा हो गया, एक पहला ये हो गया, दूसरा ये हो गया, और तीसरा जो लूप होता है वो कौन सा होता है, फॉर लूप होता है, ठीक है। फॉर लूप में भी क्या हो जाएगा, यहाँ पे इनिशियलाइजेशन हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे कंडीशन हो जाएगा और यहाँ पे इंक्रीमेंट होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है चेंजेस हो सकते हैं, ऐसा नहीं है, मगर सीक्वेंस एग्जीक्यूशन का सीक्वेंस जो होता है, जब प्रोग्राम रन करता है तो सीक्वेंस यही होता है, इनिशियलाइजेशन, फिर कंडीशन चेक होगा, फिर इंक्रीमेंट होगा। वो भी करा देंगे, कहा है एकदम बवाल मचाया, तो 3 होगा इसका आंसर। नेक्स्ट, फॉर लूप में प्रत्येक स्टेटमेंट को अलग अलग करने के लिए किस चिन्ह का उपयोग किया जाता है? फॉर लूप में हर एक स्टेटमेंट को, मान लो एक स्टेटमेंट हमने यहां से यहां तक लिखा, ठीक है, एक लिखा इंटीजर a equal to कुछ भी, फॉर लूप में जैसे यहां पे लिखा ना 10, फॉर लूप मैंने लगा दिया, इनिशियलाइजेशन कर दिया कि इंटीजर एक है। फिर अगला जब स्टेटमेंट लिखना होगा, जैसे कंडीशन चेक करना होगा, तो a less than 10, फिर स्टेटमेंट, तो ये क्या, यही पूछ रहा है इसके लिए कौन सा उपयोग होता है, तो सेमी कॉलन यूज होता है, ठीक है। उसके बाद से हम कर देंगे यहाँ पे क्या, a plus plus, ठीक। तो यही पूछ रहा है कि हर एक स्टेटमेंट को फॉर लूप में लिखने के लिए क्या यूज होता है, सेमी कॉलन यूज होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अनकंडीशनल कंट्रोल स्ट्रक्चर है, बताओ इसमें से किसमें कंडीशन नहीं लगाया जाता है। Do while में मैंने आपको बताया कि डू के साथ यहाँ पे स्टेटमेंट आप चलाओगे, जितने भी स्टेटमेंट होंगे, ठीक है। उसके बाद से जब ये क्लोज होगा डू, तो वाइल के पास यहाँ पे कंडीशन लगाया जाता है, और जब ये कंडीशन चेक होता है, ट्रू होगा तभी जाएगा और ये इसको करेगा, मतलब पहले कंडीशन चेक होगी, अगर सही है तब ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा आपका, ठीक है, तब ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा। तो इसमें भी होता है, if else में भी होता है कंडीशन, फॉर में भी कंडीशन होता है जो मैंने ब्रैकेट में, लेकिन गो टू जो होता है इसमें नहीं होता। इसमें क्या होगा, किसी के सामने अगर मैंने गो टू लगा दिया, तो पहले मैंने यहां पे लिखा है, ठीक है, कोई एक फंक्शन में बनाया, सपोज करो मैं कोई फंक्शन बना रहा हूं, मैंने बनाया लूप फंक्शन, ठीक, उसके अंदर मैंने स्टेटमेंट 1, स्टेटमेंट 2, ये सब मैंने लिख दिया है और इसको बना के क्लोज कर दिया। अब मैंने यहाँ पे लगाया गो टू, कहाँ चले जाओ, लूप पे चले जाओ, तो ये तुरंत यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ कोई कंडीशन नहीं है, ठीक है, ट्रू या फॉल्स का केस नहीं यहाँ जनरेट होगा। सीधे मैंने किसी पर जाने के लिए, किसी पर्टिकुलर फंक्शन पे जाने के लिए किसका यूज किया, गो टू का यूज किया। तो यहां पर कंडीशन नहीं लगती है। तो आंसर पूछ रहा है किसमें कौन सा अनकंडीशनल होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा इसमें। एक बार शेयर जरूर करें सेशन को सभी लोग। लगातार कंटिन्यू स्टेटमेंट का प्रयोग किया जाता है किसमें, स्टेटमेंट को लगातार चलाने के लिए, स्टेटमेंट को रोकने के लिए, स्टेटमेंट पर जंप करने के लिए, या इनमें से कोई नहीं। जंप करने के लिए गो टू होता है। किसी भी स्टेटमेंट पे आपको जाना हो तो उसमें कौन सा उपयोग करेंगे, गो टू उपयोग करेंगे। इसमें क्या होगा, तो लगातार कंटिन्यू स्टेटमेंट का प्रयोग क्या होगा, स्टेटमेंट को लगातार चलाने के लिए होगा। ए आपका करेक्ट होगा। 22 नंबर, ये ऑपरेटर किसका उदाहरण है, अलाइनमेंट का, इंक्रीमेंट का, लॉजिकल का या रिलेशनल का? तो ये किसका है, इंक्रीमेंट तो प्लस प्लस वाला होता है, अलाइनमेंट ऐसे वाले होते हैं, ठीक है, लॉजिकल ऑपरेटर होता है, ठीक है। ये क्या है, लॉजिकल, बिटवाइज एंड है, बिटवाइज एंड है, बिटवाइज और ये होता है। अब आते हैं ऑपरेटर, ये का प्रयोग किया जाता है बिटवाइज एंड में, वो एंड ऑपरेटर था, अब बिटवाइज आपका ये है, बिटवाइज सिंगल होता है। ऑपरेटर क्या होगा, ये बिटवाइज एंड ऑपरेटर होगा। ये क्या होगा, बिटवाइज एंड ऑपरेटर होगा। वो लॉजिकल एंड था, बिटवाइज नहीं था। ये जो ऑपरेटर है इसको लॉजिकल एंड बोलते हैं और उसको क्या बोलते हैं, इसको बिटवाइज एंड बोलते हैं सिंगल वाले को। अब आते हैं ऑपरेटर, ये वाला ऑपरेटर, ये क्या है, integer value, float value, double value. तो ये आंसर क्या हो जाएगा, फ्लोट वैल्यू के लिए, ठीक है। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का काम करेगा ना ये, तो ये फ्लोट ही वैल्यू देगा, मतलब पॉइंट में आएगा हो सकता है। तो जो भी इस कंडीशन में जो भी लिखे जाएंगे, ऐसा नहीं है कि आपका अगर 4 आ गया डिवाइड करने के बाद तो इसके बाद भी वो 0 0 0 0 0 देगा, वो फ्लोट आप लगा दिए हो तो उसके बाद वो काउंट करता है, तो ये फ्लोट वैल्यू के लिए होगा। अगला आता है इक्वालिटी ऑपरेटर। इक्वालिटी ऑपरेटर किससे दर्शाया जाता है, तो डबल इक्वल टू से इक्वालिटी दर्शाई जाती है। ऑप्शन डी आपका सही होगा, ऑप्शन डी। ये नहीं, वो इक्वल हो जाता है, इक्वालिटी ये कि जब तक क्या ऐसा ना हो जाए, i is equal to equal to 10 ना हो जाए, इक्वल टू 10 नहीं लिखते हैं, i is equal to equal to 10 ना हो जाए तब तक ये लूप क्या चलेगा, चलता रहेगा। For i is equal to 1, अगर ये जब तक 10 ना हो जाए तब तक क्या चले, ये चलता रहे। तो ये ऐसा है जब तक ये i की वैल्यू इसके बराबर ना हो जाए।
ये कंडीशनल इक्वालिटी है, ठीक। तो ये आपका डी सही होगा। नेक्स्ट हम आते हैं, ऑपरेटर में कौन सा कथन सत्य नहीं है बताओ। प्लस प्लस, ये सिंगल लिखा है, ये लिखा है, ये लिखा है, तो इसमें से कौन सा नहीं? देखो ये भी ऑपरेटर है, सिंगल आपका माइनस वाला ऑपरेटर है, यूनिटरी ऑपरेटर बोला जाएगा। ये इंक्रीमेंट है, ये आपका प्लस वाला है, सिंगल यूनिटरी आपका ऑपरेटर होता है ये सब। तो इसमें कौन सा नहीं है? ये नहीं है आपका। डी जो होता है वो ऑपरेटर नहीं है, ठीक है। ऑपरेटर ये होता है, ये नहीं होता, ये ऑपरेटर होता है, ये ऑपरेटर होता है, लेकिन ये ऑपरेटर नहीं होता। इसको टर्नली कंडीशनल ऑपरेटर बोलते हैं, टर्नली कंडीशनल ऑपरेटर होता है ऐसा वाला, ठीक है। क्वेश्चन मार्क के साथ दो कॉमा लग जाए, लेकिन ये कोई ऑपरेटर नहीं होता, डी आपका गलत होगा। बिटवाइज एंड ऑपरेटर का उपयोग किया जाता है मास्किंग के लिए, कंपैरिजन के लिए, डिवीजन के लिए या शिफ्टिंग के लिए। तो इसमें उचित आंसर क्या होगा आपका? मास्किंग के लिए किया जाता है। बिटवाइज एंड ऑपरेटर किसके लिए यूज किया जाता है? बी आंसर आ रहे हैं आप सभी के, मोहम्मद आसिफ जी ए। क्यों प्रोवाइड करवा दें, कहाँ पे? ग्रुप में दी तो गई है, जो पेड ग्रुप है उसमें पीडीएफ दिया गया है, पेड ग्रुप में पीडीएफ आपको दी गई है कल वाले क्लास की। सभी लोग एक बार सेशन को ज़रूर शेयर करें। तो ये मास्किंग के लिए हो जाएगा। उसके बाद से 29 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। बिटवाइज ऑपरेटर का उपयोग किया जाता है जरूरी बिट को 1 में सेट करने के लिए। जाहिर सी बात है जब तक वो 1 सेट नहीं होगा तब तक नहीं चलता है, ठीक है। कंडीशन तभी तक सही नहीं मानी जाती है। बिटवाइज जो ऑपरेटर होते हैं उनके लिए क्या होता है कि जरूरी होता है उसको हम क्या सेट करें, 1 सेट करें। नेक्स्ट, उच्चतम प्रेसिडेंस चाहे प्रियोरिटी किस ऑपरेटर की होती है? सबसे ज्यादा प्रियोरिटी किस ऑपरेटर की होती है? इसकी, इसकी या इसकी या इसकी, बताओ। देखो अगर ये प्लस लिखा है, प्लस लिखा है तो इसका मतलब कि ये यूनिटरी ऑपरेटर की बात कर रहा है, ठीक है। ए आंसर दे रहे हो। सबसे हाईएस्ट प्रियोरिटी किसकी होगी? हाईएस्ट प्रियोरिटी किसकी होगी? ठीक है, देखो सबसे ज्यादा प्रेसिडेंसी जो होगी, प्रेफरेंस प्रियोरिटी जो होगी वो किसकी होगी? तो अभी देखो ये आपके जो भी ये वाले हैं ना, ये जो आपके हैं, आपके इक्वालिटी वाले, असाइनमेंट वाले, लेफ्ट और राइट शिफ्ट वाले, ये शिफ्ट ऑपरेटर हैं सब, ठीक। तो ये इनकी प्रियोरिटी कम होती है। ये आपका सिंगल दिखाया जाए तो सिंगल वाले में सबसे ज्यादा प्रियोरिटी किसकी होगी? डी आंसर आ रहा है।
तो डी में अगर यूनिटरी ऑपरेटर है तो इसमें सबसे पहले प्लस की सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी होगी, हाईएस्ट प्रायोरिटी यूनिटरी ऑपरेटर इसको बोलते हैं, प्लस उसकी होगी। अब ये डिपेंड करता है, देखो ये एक यूनिटरी ऑपरेटर की तरह भी काम करता है और जहां प्लस के लिए आएगा यूज वहां इसका इससे कम हो जाएगा प्रेफरेंस, ये मल्टीप्लिकेशन के लिए हो जाएगा। लेकिन जब एज ए यूनिटरी ऑपरेटर इसे ट्रीट करेंगे तो अब इसका ज्यादा प्रेफरेंस होगा। पॉइंटर नहीं है। ये साइन, इस ऑपरेटर का क्या उपयोग होता है, इस ऑपरेटर का क्या उपयोग होता है, दाहिने से बाएं, बाएं से दाएं, जब ये मतलब यूज होता है तो ये कैसे रन करता है, ये कैसे रन करता है, जहां यूज होगा ये कैसे रन करेगा। तो ये ध्यान लो, ये जो ऑपरेटर है इसका जो यूज होगा वो दाहिने से बाएं की तरफ होगा। दो ही आपके दाहिने से बाएं की तरफ होते हैं, एक ये वाला हो गया और एक आपको जो मैंने ये वाला बताया था, ये दोनों आपके दाहिने से बाएं चलते हैं, बाकी मैक्सिमम बाएं से दाएं। किस ऑपरेटर में लोएस्ट प्रायोरिटी होती है, सबसे कम प्रायोरिटी किसमें होगी बताओ? सबसे कम जो होते हैं वो बिट वाइज ऑपरेटर होते हैं। तो बिट वाइज ऑपरेटर कौन सा है, बिट वाइज और है, तो इसकी सबसे कम प्रायोरिटी होगी, इसकी सबसे कम प्रायोरिटी होगी बिटवाइज और की। किस ऑपरेटर की प्रायोरिटी हाई होती है बताइए, सबसे हाई प्रायोरिटी किसकी होगी इसमें? देखो ये इंक्रीमेंट है, इसकी नहीं होगी, इसकी भी, इसकी, इनमें और इनमें अगर बात किया जाए तो यहाँ कहीं ना कहीं किसकी बात हो रही है, ये आपका मॉड्यूल का है, ठीक है, रिमाइंडर के लिए यूज होता है। तो सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी होगी इसमें? बी। तो इसमें आंसर होगा क्या, बी आपका सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी इस वाले में, इसमें सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी इसकी होगी, मॉडुलस की, ठीक है, बी होगा। यहां प्लस वाला मत लगा देना क्योंकि वहां पर स्टार था, वहां पर अगर डिवाइड वाला होता ये वाला साइन होता तो इसकी होती, ठीक है। अगर वहां पर इस ऑप्शन में था ही नहीं ये साइन, प्लस ही है तो प्लस होगा, उसके बाद से इसकी आएगी, पहले ये होगा फिर ये होगा। लेकिन यहाँ पे अगर डिवाइड ये वाला साइन होता मॉडुलस वाला तो इसकी ज्यादा होती, यहाँ पे है तो इसलिए आंसर क्या होगा, इसका होगा। नेक्स्ट हम आते हैं, प्रेसिडेंस का निर्धारक करता है गति, कम मेमोरी स्पेस लेने में, आप प्रथम इवेल्युएट में। जो प्रायोरिटी होता है उसका मतलब क्या होता है कि सबसे पहले जब बॉडमॉस यूज करते हो ना, बॉडमॉस में सबसे पहले आपका क्या होगा, ब्रैकेट होगा, फिर डिवीजन मल्टीप्लिकेशन ऐसे चलता है ना, तो वैसे इसमें भी होता है डिवीजन मल्टीप्लिकेशन एडिशन। तो जो पहले इवेल्युएट होगा, मतलब जो पहले एग्जीक्यूट होगा, उसी के बेसिस पर प्रायोरिटी ली जाती है। प्रायोरिटी जो है इवेल्युएट होने के बेसिस पे ली जाती है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा टर्नरी ऑपरेटर है? अभी मैंने आपको बताया था, तो इसमें तो है ही नहीं टर्नरी ऑपरेटर। टर्नरी ऑपरेटर इसके साथ क्वेश्चन मार्क ये होना चाहिए। टर्नरी ऑपरेटर का मतलब ये है, ये टर्नरी ऑपरेटर है, ये ध्यान रखना। आपको जो दिया गया है नोट्स उसमें यही सब रट लो। ऑपरेटर क्या है, प्रोग्रामिंग तो पूछेगा नहीं, बेसिक चीज पूछ सकता है। बिटवाइज ऑपरेटर क्या है, लॉजिकल ऑपरेटर क्या है, ठीक है, ये सब, या ऑपरेटर ओवरलोडिंग C++ में जाएगा तो पूछेगा, ये ध्यान रखना। बैक स्पेस के लिए किस करेक्टर स्पेस का उपयोग करते हैं? अगर बैक स्पेस लेना हो तो इसमें से कौन सा करेक्टर यूज करेंगे? बैक स्पेस के लिए क्या यूज करेंगे? तो ये साइन के साथ बी यूज करते हैं बैक स्पेस के लिए, ठीक है। ये किसके लिए होता है? टैब के लिए होता है, वो भी कैसा, हॉरिजॉन्टल टैब। अगर हम स्पेस यूज कर रहे हैं, एक टैब बटन जो होती है वो हॉरिजॉन्टली ले रहे हो तो उसके लिए होता है। अगर वर्टिकली टैब यूज कर रहे हो स्पेस, वर्टिकल टैब का स्पेस यूज कर रहे हो तो ये यूज होगा। ये किसके लिए होता है? अलर्ट के लिए होता है। ये किसके लिए यूज होता है? अलर्ट के लिए यूज होता है। नेक्स्ट हम आते हैं, हॉरिजॉन्टल टैब पूछ रहा है तो सी आंसर होगा। हॉरिजॉन्टल के लिए ये आपका क्या होता है? करेक्टर एस्केप यूज होता है। ये करेक्टर एस्केप कौन सा यूज होता है? ये यूज होता है। न्यू लाइन के लिए बोले तो ये यूज होता है। कोई भी प्रोग्राम लिखने के लिए नए लाइन से शुरुआत करना चाहते हो तो उसके लिए ये है। कुछ अलर्ट देना चाहते हो तो उसके लिए ये है। टैब के गैप पर, वो भी हॉरिजॉन्टली टैब के गैप पर कुछ लिखना चाहते हो तो ये, वर्टिकली टैब के गैप पर लिखना चाहते हो तो ये देना होता है हमें लास्ट में। वर्टिकल टैब के लिए बता ही दिया, ये होगा। अगले, स्ट्रिंग की लेंथ को खोजने के लिए, ठीक है, कौन से फंक्शन का यूज किया जाता है? फंक्शन की बात आ गई कि कौन से फंक्शन से स्ट्रिंग खोजा जा सकता है, लेंथ किसकी, लेंथ को। तो देखो एकदम आसान सा है, STRLEM नहीं LEN होगा, स्ट्रिंग लेंथ। इस फंक्शन से हम किसी भी स्ट्रिंग का लेंथ निकाल सकते हैं। मान लो लिखा है Ram is a good boy, ठीक है, ये कोई आपकी क्या है, स्ट्रिंग है, तो इस स्ट्रिंग का लेंथ निकालना है तो हम क्या लिखेंगे, strlen, और इस स्ट्रिंग का उसको बोल देंगे, इस फंक्शन में इसको लगा देंगे। इस फंक्शन, इस स्ट्रिंग का मान लो कोई नाम दे दिया, इस स्ट्रिंग का नाम दे दिया नेम, ठीक। अब इस नेम को इसमें डिफाइन किया गया, तो मैं कहूंगा नेम का, चाहे मैं डायरेक्ट यही पूरी की पूरी स्ट्रिंग ही लिख दूं, इस फंक्शन में यही लिख दूं Ram is a good boy, ये मैंने लिख दिया इसके अंदर। तो ये स्ट्रिंग लेंथ फंक्शन क्या करेगा, इसके पूरे कितने स्ट्रिंग है इसमें लेंथ है इसकी वो बता देगा। लेंथ मतलब कितने करेक्टर यूज हुए हैं, 3 2 5 6 6 4 10 10 3 13, तो इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, 13 आ जाएगी यहां से, इस फंक्शन से, ये ध्यान रखना। ये किस लिए होता है, किसी भी स्ट्रिंग को लोअर केस में बदलना है, जैसे RAM is a good boy ऐसे हो जाए। अपर केस में बदलना है तो STRUP, सब अपर केस में हो जाएंगे ऐसे, ठीक है। ऐसे अपर केस में सबको बदलना हो तो STRUP का यूज करेंगे। लोअर केस में स्ट्रिंग को बदलने के लिए देखो उसी से क्वेश्चन आ गया, अभी मैंने बताया तो LWR होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है अपर केस में बदलने के लिए क्या करेंगे, तो अपर केस में बदलने के लिए STRUPR का यूज करेंगे। शेयर नहीं कर रहे हो तुम लोग, कंजूसी कर रहे हो, एक बार सभी लोग शेयर जरूर करें। मान्य होगा बीटेक आप अगर एज ए कंप्यूटर सब्जेक्ट पढ़े हैं तो मान्य होगा, वो भी कौन सा, EC, CS, IT, ठीक है, ये तीन ब्रांच। किस फंक्शन का उपयोग एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग पर निर्भर करने के लिए किया जाता है, निर्भर नहीं जोड़ने के लिए किया जाता है, ठीक है, जोड़ने के लिए किया जाता है। किस फंक्शन का उपयोग एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग से जोड़ने के लिए किया जाता है, तो वो होगा STRCAT, ठीक है, STRCAT, इसका उपयोग किया जाता है। STRNCAT ये भी एक फंक्शन है। ये क्या है, मान लो कोई दो स्ट्रिंग है, एक स्ट्रिंग है आपका कुछ भी लिख दो, ठीक है, एक है मोहन तिवारी, ठीक है। अब इसको जोड़ना है, इसमें मोहन को तिवारी को जोड़ना है, तो अब इसमें हम क्या करेंगे, पहले इसको ले लेंगे, इस वाले को पूरे को, तो एक एक इसका स्ट्रिंग लेते चलेंगे। उसके बाद से इसमें, क्योंकि सब में क्या होगा, इसके में लास्ट में जब जोड़ेंगे तो नल करेक्टर होगा, ठीक है, नल होगा। तो क्या जब इसको strcat लगाएंगे ना तो ये पूरा का पूरा इसके साथ नल वाला भी चीज आ जाएगा, मोहन तिवारी हो जाएगा, साथ में ये नल वाला भी क्या हो जाएगा, इसके साथ उठ के जुड़ जाता है। और जब ये strncat करेंगे तो वह एक एक लेटर जोड़ता है, इसको छोड़ देता है, सिर्फ जहां तक ये लेटर होगा वहीं तक का जुड़ेगा, लास्ट वाला ये जो नल करेक्टर इसके अंदर रहता है उसको वो नहीं जोड़ेगा। ठीक है, ये होता है मतलब एन टर्म्स तक, जहां तक टर्म्स होगा वहीं तक वो जोड़ेगा, इसके लिए strncat use किया जाता है। लेकिन आपको यहाँ जनरली पूछ रहा है कि एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग से जोड़ने के लिए, तो साधारण आपको बताना है strcat function use करते हैं। अगला है, एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग में कॉपी करने के लिए किस फंक्शन का यूज किया जाता है? एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग में कॉपी करने दो, प्रोग्राम नहीं, लेकिन ये छोटे छोटे क्वेश्चन आ सकते हैं। एक स्ट्रिंग के दूसरे स्ट्रिंग में कॉपी करना है तो देखो एकदम आसान है, जो नहीं पढ़ के भी जाएगा तो वो भी जान रहा है str copy की बात कर रहा है तो CPY वाला ही होगा, CMP नहीं होगा। लेकिन कंफ्यूज हो सकता है इससे strncpy, अगर ये लिखा है और ये लिखा है तो दोनों में कंफ्यूजन यही क्रिएट करेगा, ये ऑप्शन पे जाएं या ये ऑप्शन पे जाएं, अगर आपको नहीं आता है तो। मैंने n का मतलब ये बता दिया कि ये कॉपी करते हुए जाएगा। मान लो कोई भी स्ट्रिंग बोला एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग में कॉपी करना है, ठीक है, कोई मान लो ये वाला स्ट्रिंग है, उसको कहाँ करना है, इस मोहन की जगह पूरा कॉपी करना है, मतलब इसकी जगह पे टी आना चाहिए, तो ये इसकी जगह पे आएगा, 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 ये इसकी जगह पे आएगा। लेकिन आगे जो नल करेक्टर वो कॉपी नहीं होगा, क्योंकि हम अगर strncpy लगा रहे हैं तो वो जितने लेटर होगा सिर्फ उतना ही कॉपी करेगा, नल करेक्टर कॉपी नहीं करेगा कि इसका नल उठा के इसके नल में कॉपी कर दे, ये नहीं होगा। ये टिल एन तक होता है जितने उसमें होगा, लेकिन इसमें होता है, इसमें क्या करेगा, जो लास्ट में करेक्टर के बचा रहता है जिसको हम नल करेक्टर बोलते हैं, उसको भी वो कॉपी कर देता है। ठीक, तो यहां पे हम जनरली उसी को यूज करेंगे, तो ये आंसर strcpy ही होगा। दो स्ट्रिंग की तुलना करने के लिए, जब तुलना करना है तो कंपैरिजन होगा, तो यहां फंक्शन क्या होगा, strcmp होगा। क्या होगा, strcmp, option B correct होगा। प्रथम एन करेक्टर को कॉपी करने के लिए आ गया ना, देखो प्रथम एन करेक्टर को कॉपी करने के लिए फंक्शन का उपयोग होगा strncpy, ये स्पेस नहीं होगा, नहीं तो गलत होगा, ये सही होगा। ठीक है, अब पूछे प्रथम एन करेक्टर की तुलना करने के लिए तो strncmp ये होगा। जब ऐसा पूछे तो आंसर ये होगा, मतलब ऑप्शन ए होगा।
ठीक है, ऑप्शन ए होगा। अगला है डुप्लीकेट स्ट्रिंग बनाने के लिए कौन सा फंक्शन उपयोग होता है? डुप्लीकेट स्ट्रिंग बनाना होता है तो उस समय कौन सा फंक्शन यूज होगा? तो strdup duplicate, DUP का मतलब क्या होता है? डुप्लीकेट, तो ये फंक्शन यूज होगा, ए होगा। ठीक, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सी में हेडर फाइल निम्न में से किसका समूह है? जो सी में हेडर फाइलें होती हैं जैसे हैश studio.h, ठीक है, conio.h, ये हेडर फाइल होती हैं। ये क्या होती हैं? जैसे बोला जाता है हैश इंक्लूड, पूरा ऐसे लिखा जाता है, ऐसे साइन होता है। तो ये बोला hash include studio.h conio.h जो होता है, यहाँ हैश के साथ इंक्लूड लगा रहता है ऐसे, ठीक, यहाँ पे conio.h, ठीक है। फिर लाइब्रेरी आपका string.h, strings.h ऐसे लगा होता है, math.h, वो सब होते हैं। बोला सी ए हेडर फाइल निम्न में से किसका समूह होता है? कंपाइलर क्रमांक का, लाइब्रेरी फंक्शन का, सी प्रोग्राम के हेडर इंफॉर्मेशन का, फाइल का, फाइल ऑपरेटर का। तो इसमें क्या सही होगा? क्या होता है इसमें? सब लाइब्रेरी होता है, एक तरह से बोला जाए किताबें होती हैं। जो भी हम काम करते हैं ना, जिस लैंग्वेज में सी में काम कर रहे हैं तो सी की पूरी लाइब्रेरी है, उसमें सी के हर एक चीज उसके अंदर भरी है। आपको बस लाइब्रेरी का पता होना चाहिए कि इस फंक्शन में मैथ का कोई हम प्रोग्राम बना रहे हैं तो उसमें लिए हम math.h को क्या करेंगे, लाइब्रेरी को ले लेंगे, तो मैथ के सभी फंक्शन उसके अंदर आ जाएंगे, जो भी कैलकुलेशन करना होगा। ठीक है, तो ये लाइब्रेरी होती है। अगला है किस हेडर फाइल का उपयोग strcmp के लिए किया जाता है? देखो स्ट्रिंग कंपैरिजन के लिए किस हेडर फाइल का यूज करेंगे? string.h, strings.h, text.h या strcmp.h। तो ये कुछ नहीं होता है, ये गलत है, ये भी गलत है, ये भी है। string.h क्या होती है? ये लाइब्रेरी होती है, हेडर फाइल होती है। इससे स्ट्रिंग से जितनी भी चीजें होंगी वो आपको मिल जाएंगी। स्ट्रिंग के जितने फंक्शन है, कंपेयर, लेंथ निकालना, कॉपी करना, डुप्लीकेट बनाना, रिवर्स करना स्ट्रिंग को, ये सब किस में मिलेगा? string.h की हेडर फाइल में मिलेगा। तो जब भी हमें देखेंगे कि प्रोग्राम में हमें ऐसी कोई नेसेसरी है कि एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग में कॉपी करना पड़ रहा है, उसका डुप्लीकेट बनाना पड़ रहा है, तो हम ऊपर ही हेडर के साथ ही इसको डिफाइन कर देंगे, hash include studio, hash include क्या string.h। तो ये जान लो, तो ये क्या हो जाएगा, स्ट्रिंग से रिलेटेड सभी हमें लाइब्रेरी फाइल मिल जाएगी। मैलोक फंक्शन डायनेमिक एलोकेशन के लिए उपयोग किया जाता है, जिसकी हेडर फाइल किसमें होती है बताओ? जो मैलोक फंक्शन होता है वो मेमोरी एलोकेशन के लिए किया जाता है। इसकी फाइल कहां पे होती है? तो standardlibrary.com std lib.h। इसमें क्या होता है, मेलॉक फंक्शन हम जब यूज करेंगे, किसी को डायनेमिक मेमोरी एलोकेट करेंगे, कोई भी है, जैसे हमने किसी को भी दिया इंटीजर a equal to 10, तो चाहे किसी को मैं मेमोरी दे रहा हूँ, स्पेस दे रहा हूँ, ठीक है, मेमोरी एड्रेस दूंगा, एक डायनेमिकली एलोकेशन करूंगा मेमोरी का, तो उसके लिए हमें ये फंक्शन यूज करना पड़ेगा कि अगर हम किसी को मेमोरी दे रहे हैं तो स्टैंडर्ड लाइब्रेरी.h हमें यूज करना पड़ेगा। फाइल मैनिपुलेशन में कौन सा हेडर फाइल यूज होता है? फाइल मैनिपुलेशन में कौन सा हेडर यूज होता है? देखो फाइल मैनिपुलेशन में जो यूज होता है वो stdio.h होता है, यही फाइल यूज होती है, इसी से फाइल मैनिपुलेशन होता है। अगला है किस हेडर फाइल का उपयोग strcpy के लिए करते हैं, तो ये भी स्ट्रिंग के ही अंदर आएगा, तो string.h ही होगा इसका। अगला है लिंक क्या है? लिंक क्या है? कंपाइलर है, एक्टिव डिबगर है, इंटरप्रेटर है या एनालाइजिंग टूल है। तो लिंक जो होता है वो क्या है? एनालाइजिंग टूल है। किसी भी प्रोग्राम को एनालाइज करने के लिए ये एक टूल है, तो इसको क्या कहेंगे? एनालाइजिंग टूल कहेंगे। एक बार सभी लोग शेयर करें इस सेशन को जरूर। और जितने ये क्वेश्चन सीज के हैं ये बेसिक क्वेश्चंस हैं, यहां से क्वेश्चन आपके बोलेगा। प्री प्रोसेसर ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि प्री प्रोसेसर को वर्ड नोट करने के लिए किस चिन्ह का उपयोग करते हैं, तो जो हम लगाते हैं ना हैश इंक्लूड stdio.h ये लिखते हैं, तो ये जो होता है इसको क्या नाम दिया जाता है? Pre processor. इसको क्या कहते हैं? प्री प्रोसेसर कहते हैं लैंग्वेज में। तो प्री प्रोसेसर इस साइन से किया जाता है, ठीक है। अगला, एक कथन को बंद करने के लिए दूसरे कथन को प्रारंभ करने के लिए पहले किस चिन्ह का उपयोग किया जाता है? एक कथन को बंद करना है, किसी स्टेटमेंट को बंद करना है, तो वहां पे हम क्या लिखते हैं, जैसे मान लो इंटीजर a equals to 10 कर दिए, तो यहां हमें सेमी कॉलन लगाना पड़ेगा, तभी हम अगला इंटीजर b equal to 5 करेंगे, ठीक है। तो एक स्टेटमेंट ये आपका हो गया, दूसरा ये हो गया। तो उस हिसाब से हमें हर एक स्टेटमेंट को सी प्रोग्राम में एंड करने के लिए क्या लगाना पड़ता है? सेमी कॉलन लगाना पड़ता है। नहीं लगाओगे तो एरर देगा। किस करेक्टर का उपयोग नई लाइन के प्रारंभ करने के लिए होता है? तो नई लाइन किससे होता है? इससे होता है। तो ये क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट हम आते हैं, अगला, कंपाउंडेड अलाइनमेंट स्टेटमेंट का उदाहरण कौन सा है? कंपाउंडेड अलाइनमेंट जो होता है वो क्या होगा, प्लस इक्वल टू 5, ये आपका कंपाउंडेड अलाइनमेंट कहलाता है, मतलब अपने आप वो इंक्रीमेंट कर जाए, ठीक है। कंपाउंडेड अलाइनमेंट स्टेटमेंट जो होगा वो अपने आप इंक्रीज कर जाए, ये इंक्रीमेंट इक्वल टू 5, तो जो भी होगा अगर यहां लिखे हैं तो ये इंक्रीमेंट का साइन देगा, जिसके साथ लिख दे ए प्लस इक्वल टू, ऐसे कर दे ए प्लस, तो जो भी ए की वैल्यू होगी वो प्लस होके जो भी आएगा, ऐसा नहीं है कुछ कि 5 ही हो। अगला है एक कंपाउंडेड स्टेटमेंट, स्टेटमेंट का समूह है जो निम्न किस्म के बीच जोड़ा जाता है, तो वो किस में जोड़ा जाएगा, इसमें, ब्रेसेस में होगा। अगला क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सी पुस्तकालय फंक्शन इनपुट आउटपुट की सुविधा देता है, सी इनपुट आउटपुट को इनहेरिट करता है, सी इनपुट आउटपुट की सुविधा नहीं देता है, दोनों ए और बी। जल्दी से बताइए इसमें कौन सा कथन सत्य है। डी आंसर आ रहा है, डी नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सी पुस्तकालय फंक्शन इनपुट आउटपुट सुविधा देता है, ये पूरा देता है, ठीक है, तो यही आपका सही है, ए करेक्ट होगा इसमें। जो सी लाइब्रेरी है वो इनपुट आउटपुट जो भी हमें कराना होता है उस सभी की सुविधाएं सी लाइब्रेरी में पड़ी होती हैं। एक स्टेटमेंट एक्सप्रेशन से अलग होता है जिसके लिए कस टर्मिनेटर का उपयोग किया जाता है। कौन सा टर्मिनेटर होता है? मतलब एक स्टेटमेंट एक्सप्रेशन से अलग होता है जिसके लिए किस टर्मिनल का उपयोग किया जाता है, टर्मिनेटर का उपयोग। टर्मिनेटर क्या है? स्टेटमेंट का टर्मिनेटर सेमीकॉलन है, ठीक है, सेमीकॉलन ही क्या है आपका स्टेटमेंट का टर्मिनेटर है, डॉट नहीं, डॉट से नहीं होता है। टर्मिनेटर पूछ रहा है क्या है, किसी भी स्टेटमेंट या एक्सप्रेशन का, ठीक है, कोई भी एक्सप्रेशन या स्टेटमेंट का टर्मिनेटर जो होगा सी लैंग्वेज में वो सेमीकॉलन ही होगा। निम्नलिखित में से गलत कथन कौन सा है? स्टेटमेंट आपको बताना है। एक तो सब कैपिटल में लिखा है, ऐसे होगा ये, क्योंकि ये फंक्शन है, नहीं तो सब गलत हो जाएगा। एक करेक्टर, इसकी एक करेक्टर वैल्यू होती है जिसको हम एस्काई वैल्यू बोलते हैं ना, ये पढ़ा रखा है ना, तो इसका एस्काई कोड ये भी एज ए करेक्टर यहां पर प्ले करेगा। पुट स्मॉल में ही रखना। इसमें कौन सा बोल रहा है गलत है?
इसमें से बोला कौन सा गलत है। देखो ये भी सही है क्योंकि करेक्टर एक लेना है और करेक्टर के लिए हम सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में कोई भी लेटर लिखते हैं, एक करेक्टर वो सिंगल में होगा। डबल में जो कुछ लिखेंगे वो स्ट्रिंग होती है। जैसे मुझे राम लिखना हो तो हम किस में लिखेंगे, डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखेंगे। तो ये आपका गलत है, डबल इन्वर्टेड कॉमा ये इसका सिंटेक्स नहीं होता है, इसका सिंटेक्स होता है इसके अंदर सिंगल एक करेक्टर लेने के लिए। सी आपका होगा। अगला है स्पीकर के बीच आवाज के लिए किस करेक्टर का उपयोग किया जाता है। आवाज नहीं, यहां अलर्ट कर दो, यहां अलर्ट के लिए किसका यूज किया जाता है, इसका यूज किया जाता है अलर्ट करेक्टर के लिए। नेक्स्ट है करेक्टर कांस्टेंट किस चिन्ह का उपयोग कथन स्टेटमेंट को बंद करने के लिए किया जाता है, तो इसमें क्या सही होगा। करेक्टर कांस्टेंट किस चिन्ह का उपयोग कथन या स्टेटमेंट को बंद करने के लिए किया जाता है, जल्दी से बताइए, इसका आंसर बताएं क्या होगा। जो करेक्टर कांस्टेंट होता है उसको किससे एंड होगा, जो करेक्टर का होगा तो इसकी बात इसमें होगी, इसी से एंड होगा सिंगल इन्वर्टेड कामा से। अगला है स्ट्रिंग कांस्टेंट किन चिन्हों के बीच बंद रहता है। जो स्ट्रिंग कांस्टेंट होता है, स्ट्रिंग कांस्टेंट किन चिन्हों के बीच बंद रहता है, तो आंसर क्या होगा, स्ट्रिंग कांस्टेंट आपका बी के बीच में बंद रहेगा, डबल इन्वर्टेड कामा में। String double inverted, character single inverted. निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? ये स्ट्रिंग है तो ये क्या होगा, असत्य होगा। ए बी सी ये तीन एक ही है ना, तो ये डबल में होना चाहिए, ये डबल में होना चाहिए, इसलिए असत्य है। अगला क्या है, do while के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, बताओ। यहां दिखा है, ये गड़बड़ लिखा है, गड़बड़ा गया है, देखो इसको क्या करो, do statement लिखा है यहां पर, ऑप्शन सही कर लो, और यहां पर क्या होगा आपका, अगली लाइन होगी जो यहां से आ गई है, देखो यहां पर उल्टा सीधा हो गया है, वाइल के साथ कंडीशन, ये आपका पहला ऑप्शन होगा डू में। दूसरा ऑप्शन do condition और वाइल के साथ स्टेटमेंट, वाइल के साथ स्टेटमेंट, इसको उठाकर कहां कर दो, यहां कर लो, ठीक है। अब ये आपके ऑप्शन सेट हो गए, पहला है do statement while के साथ कंडीशन, दूसरा है do condition while के साथ स्टेटमेंट। नहीं, do while loop में डू के बाद स्टेटमेंट आता है, उसके बाद वाइल आता है, उसके बाद कंडीशन आता है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट होगा इस केस में।
अगला, निम्न में से कौन सा फॉर लूप में सही नहीं है? तो फॉर लूप के लिए ये सही नहीं है, देखो सी ऑप्शन नहीं सही है। क्या नहीं सही है? सी। यहां पर ये पता नहीं क्या है, ठीक है, ये माइनस सिंगल नहीं ऑपरेटर यूज होता है, या तो डबल माइनस ऑपरेटर यूज होगा, तो ये सही नहीं है फॉर लूप के लिए। अगला कंडीशन ये है, do while या वाइल कंडीशन में क्या अंतर है? Do while में कंडीशन के बाद सेमी कॉलन का उपयोग होता है, वाइल में सेमी कॉलन का उपयोग नहीं होता है। वाइल में कंडीशन के बाद स्टेटमेंट होता है, नहीं, वाइल में कंडीशन के बाद स्टेटमेंट कहाँ? अच्छा, सिर्फ वाइल कंडीशन, जब वाइल लूप लगाएंगे तो क्या वाइल में कंडीशन के बाद स्टेटमेंट आएगा? जल्दी से बताएं, होता है, क्या होता है? बोल रहा है do while एवं वाइल कंडीशन में क्या अंतर है? तो do while में कंडीशन के बाद सेमी कॉलन का उपयोग होता है, जाहिर सी बात है जहां कंडीशन होगा वहां सेमी कॉलन लगेगा, ये सही है। बोल रहा है वाइल जो लूप होता है, डायरेक्ट खाली वाइल लूप, do while नहीं, वाइल लूप, तो वाइल में सेमी कॉलन का उपयोग नहीं होता है, जो वाइल होगा उसमें सेमी कॉलन का उपयोग नहीं होगा। वाइल में कंडीशन के बाद स्टेटमेंट होता है, पहले कंडीशन आएगा फिर स्टेटमेंट, मतलब मैंने वाइल लिखा, यहां पे कंडीशन लगाऊंगा, फिर इसके अंदर जो होगा हम क्या करेंगे, स्टेटमेंट जो भी होगा वो करेंगे। ये वाइल के लूप के केस है, do while वाला नहीं, तो ये भी सही है। उपयुक्त सभी क्या होंगे आपके, सत्य होंगे। CLR SCR, CLR SCR एक फंक्शन है, ये किसके लिए यूज होता है? ये स्क्रीन में मिटाने के लिए होता है, जो स्क्रीन होती है उसको क्या डिलीट करने के लिए होता है, स्क्रीन का मैसेज हटाने के लिए होता है, ये होगा। मिटाने के लिए यहाँ नहीं लिखा है क्या मिटाने के लिए, तो स्क्रीन से मैसेज हटाने के लिए जो आप प्रोग्राम लिखते हो ना, तो लास्ट में CLR SCR कर दोगे तो वो पूरा का पूरा, मतलब जो आपका आता है, ये जैसे ही CLR SCR करोगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा स्क्रीन। ठीक, 70 नंबर क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आपका 70 क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, सी में निम्नलिखित में ऑपरेटर कौन कौन है? अर्थमेटिक ऑपरेटर, लॉजिकल, रिलेशनल या उपरोक्त सभी। तो लॉजिकल ऑपरेटर भी होता है, अर्थमेटिक भी होता है और आपका रिलेशनल ऑपरेटर भी होता है, जो रिलेशन बताया।
तो आंसर क्या होगा इसमें? एकदम सही जा रहे हो, सभी होगा, ऑप्शन डी होगा। ठीक है, कल इसकी पूरी पीडीएफ आपको 70 क्वेश्चन की मिल जाएगी। इसमें जनरल जनरल जितना चीजें हो सका था मैंने करा दिया। प्रोग्राम का आउटपुट वाला बहुत कम चांसेस हैं, एक दो कभी हो सकता है मैं बीच में लाके मिक्स वाले में करा दूंगा। चलिए, आज तुम लोगों ने 100 के पार नहीं पहुंचाया तो कल से इस क्लास को हम बंद कर देते हैं। चलिए, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कल 9 बजे मिलते हैं फिर इसी टाइम पे, और कल कोशिश करना कि इसे 100 पूरा कर देना।